Hello everyone, welcome to another session of reasoning. आज हम करने वाले हैं इसका part 3 which is numerical series. We will do in a similar way जैसे हमने पहले दो पार्ट किए थे, इसमें भी हम कुछ इसके टाइप्स, एग्जाम्पल और लास्ट में क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। ओके, सबसे पहले Numerical Series क्या होता है। Numerical Series में सीक्वेंशियल अरेंजमेंट होता है नंबर्स का, ठीक है। एक सर्टेन पैटर्न में नंबर को आपको अरेंज करके दिया जाएगा और आपको बताना होता है कौन सा रॉन्ग है कौन सा राइट है। सो इस चैप्टर में हम यही करेंगे। We will deal with the question in which series of number which are generally called the terms of the series. एक एक नंबर को एक टर्म बोला जाता है। This number और term follow a certain pattern throughout the series. आपको एक सीरीज देंगे तो वो पैटर्न फॉलो करते हैं। कैंडिडेट को क्या फाइंड करना होता है, आपको फाइंड करना होगा या तो मिसिंग टर्म या तो रॉन्ग टर्म उस सीरीज़ में। एक सीरीज़ दी है जो एक पर्टिकुलर पैटर्न को फॉलो कर रही है, उसमें या तो आपको एक जगह डैश या क्वेश्चन मार्क दे देगा तो आपको बताएगा यहाँ क्या आना चाहिए, आपसे ये पूछा जाएगा। नहीं तो आपसे बोला जाएगा कि ये पूरी एक सीरीज़ दी है, इसमें 5 या 6 नंबर है, इसमें कौन सा नंबर रॉन्ग है, ठीक है। ये दो तरीके से इसमें क्वेश्चन आता है। तो दो टाइप से होता है, इसके दो टाइप्स हो गए। टाइप 1 क्या है, to find missing term. So here we are given a series of number including one or more missing numbers. तो आपको मिसिंग नंबर्स बताने होते हैं, एक या एक से ज़्यादा भी होता है, तो आपके दिमाग में पैटर्न होना चाहिए कि पैटर्न क्या फॉलो कर रहा है। एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल 1, 831, 842, 853, 864 एंड 875। उसके बाद आपको यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया है, यहाँ पे डैश भी हो सकता है। अब इसमें आपको बताना है कि क्या आएगा डैश पे या क्वेश्चन मार्क पे। ऑप्शंस देखो, 896, 876, 886 या 880। पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है वो सबसे पहले हमें फाइंड करना है। तो क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है यहाँ पे देखो, हर एक जो 800 के बाद 842 आया तो यहाँ पे 11 प्लस किया है, ठीक है। ये नंबर 11 से इंक्रीज हो रहा है। दोबारा 42 में 11 प्लस करो, 2 + 1 3 एंड 4 + 1 5। यहाँ पे दोबारा 11 प्लस हुआ, फिर यहाँ पे दोबारा 11 प्लस हो रहा है, 53 प्लस 11 करो 64 आएगा, फिर 11 प्लस हो रहा है तो 75 आएगा। अब आपको 75 में 875 में 11 प्लस करना है तो उसके बाद क्या आएगा, 886। तो ऑप्शन सी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट is example 2। यहाँ पे नंबर है 8 16 डैश 64 एंड 128।
सो यहाँ पे क्या हो रहा है, 8 को 2 से मल्टीप्लाई किया तो 16 आया, ये पैटर्न फॉलो हो रहा है। ठीक है, 8 को 2 से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ 16 आया, 16 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या आएगा, 16 2 ज़ा 32, ऑप्शन बी करेक्ट हो गया। 32 को जब 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, 64, और 64 को जब 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 128। तो यहाँ पे ये पैटर्न फॉलो हो रहा है कि 2 से मल्टीप्लाई किया जा रहा है, और यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हुआ, हर नंबर के बाद 11 प्लस किया गया। ठीक है, तो ये दो एग्जाम्पल किए हमने। ये किसके एग्जाम्पल है, to find the missing term, जब आपको मिसिंग टर्म फाइंड करना होता है ये उसका एग्जाम्पल है। अभी अगला देखेंगे, ये है टाइप 2। इसमें क्या बताना होता है, हमें रॉन्ग टर्म बताना होता है। ठीक है, here we are given a series of number, whole series except one number follow a certain rule. पूरी सीरीज एक सर्टेन रूल को फॉलो करती है लेकिन एक नंबर उसमें से गलत होता है, तो वही हमारा रॉन्ग टर्म हो जाता है। ठीक है, इसका एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल 3, नंबर है 10, 14, 28, 32, 64, 68 एंड 132। तो इसमें से कौन सा नंबर गलत है हमसे ये पूछा है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, सबसे पहले तो आपको ये देखना है। पैटर्न फॉलो हो रहा है 10 में 4 प्लस किया, ठीक है, then आया 14, 14 में 2 इंटू किया तो आया 28, 14 2 ज़ा 28 होता है। यहाँ पे हमने 4 प्लस किया और यहाँ पे हमने इंटू 2 किया। फिर अब नेक्स्ट हम दोबारा यही फॉलो करेंगे, एक बार 4 प्लस हो रहा है और एक बार 2 मल्टीप्लाई हो रहा है, तो 28 में हम दोबारा 4 प्लस करेंगे तो हमें मिलेगा 34। ठीक है, यहाँ पे हमने 4 प्लस किया। अब दोबारा हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 से मल्टीप्लाई करो 32 को, क्या आ जाएगा 64, ये भी करेक्ट है। 64 में 4 प्लस करो 68, ये भी करेक्ट है। अब 68 में 2 मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, 68 इंटू 2 जब आप करोगे तो आपको मिलेगा 136, लेकिन यहाँ पे नंबर दिया है 132, तो रॉन्ग पैटर्न या रॉन्ग नंबर कौन सा है ये, तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, 2 3 12 37 86 166 288। यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है वो देखो। पहले नंबर में हम 1 का स्क्वायर लेके उसे उससे प्लस करेंगे तो 1 का स्क्वायर 1 होता है और 1 प्लस करेंगे तो आ जाएगा 3, तो यहाँ हमने 1 प्लस किया। नेक्स्ट is यहाँ पे अब 3 का स्क्वायर लेके उसको प्लस करेंगे 2 क्यों छोड़ दिया, हम 3 क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हम ऑड नंबर का पैटर्न यहाँ पे फॉलो हो रहा है, हमें दिख रहा है, ठीक है। तो पहले हमने 1 लिया, 1 के बाद 3 लेंगे, उसके बाद 5 लेंगे। तो जब यहाँ पे आप 3 का स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा 9, और 9 प्लस 3 करो तो आएगा आपका 12, ठीक है। 3 का स्क्वायर मतलब 3 into 3 which is 9, और 9 में 3 प्लस करेंगे तो क्या आएगा 12। अब नेक्स्ट क्या है, 5 का स्क्वायर प्लस 5, तो 12 में 5 का स्क्वायर क्या होता है 25, प्लस 5 करो तो आ जाएगा 37, ये भी करेक्ट है। अगला 7 का स्क्वायर प्लस 7, तो 7 7 का क्या होता है 49, 49 में अब 37 प्लस करके देखो आपको मिलेगा 86। ओके, नेक्स्ट is, अब 7 के बाद कौन सा ऑड नंबर है, 8 को छोड़ के 9 ऑड नंबर है हमारा। तो 9 का स्क्वायर क्या होता है 9 इंटू 9, 9 9 ज़ा 81, 81 में 86 प्लस करो। ओके, तो 81 प्लस 86, सो 6 प्लस 1 is 7 और 8 प्लस 8 16, तो क्या आ गया 167। पर यहाँ क्या दिया है 166, तो सी ऑप्शन जो है ये एक रॉन्ग टर्म है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो यहाँ क्या कर रहे हैं हम, हर एक ऑड नंबर का स्क्वायर लेके उससे प्लस कर रहे हैं। सबसे पहले हमने 1 का स्क्वायर लिया तो जो कि 1 होता है, और 2 में 1 प्लस किया। उसके बाद हमने 3 का स्क्वायर लिया जो कि 9 होता है, और 9 को 3 से प्लस किया। फिर हमने 5 का स्क्वायर लिया, 5 का स्क्वायर होता है 25, और 25 में हमने 12 प्लस किया तो हमें 37 मिला। नेक्स्ट हमने 7 का स्क्वायर लिया which is 49, 49 में हमने 34 प्लस किया तो हमें 86 मिला। उसके बाद हमने 9 का स्क्वायर लिया which is 81, 81 में हमने 86 प्लस किया तो क्या मिला हमें 167, और उससे हमें पता चल गया कि ये जो है वो रॉन्ग टर्म दिया है। ओके, सो ये था रॉन्ग टर्म फाइंड करने वाला, और इससे पहले हमने देखा मिसिंग टर्म फाइंड करने वाला। तो इसमें दो ही टाइप्स होते हैं। ओके, अब एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आ सकते हैं वो देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 देखो, 23, 28, 34, 41, 49 एंड डैश। सो ये हमारा मिसिंग टर्म फाइंड करने वाला है। ये नंबर वाला है, इसमें कुछ आपको समझना नहीं है, कुछ कोडिंग डिकोडिंग नहीं है, तो आपको बस मैथमेटिक्स थोड़ी बेसिक सी लगा के सॉल्व करना है। पैटर्न क्या बन रहा है देखो, 23 में 5 प्लस करो तो आएगा 28, उसके बाद 28 में 6 प्लस करने पे आ रहा है 34, फिर यहाँ पे 7, तो सबसे पहले 5 प्लस किया, फिर 6 प्लस किया, फिर 7 प्लस कर रहे हैं, उसके बाद 8 प्लस कर रहे हैं, 1 प्लस 8 9 होता है ना, और 4 का 4 आ जाएगा तो 49। तो यहाँ पे 8 प्लस किया, तो जो नेक्स्ट नंबर आना चाहिए 49 में 9 प्लस करके आएगा। तो 9 1 ज़ा 9, 9 2 ज़ा 18, तो यहाँ पे 8, ऊपर कैरी चला गया 1, 1 प्लस 4 5। कौन सा करेक्ट आंसर है? Option D. समझ आया? अगला क्वेश्चन करते हैं। 5, 11, 17, 25, 33 एंड 43। यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है? सो 5 में क्या प्लस किया है? 6, तो 11 आ गया। फिर 11 में 6 प्लस किया दोबारा तो आ गया 17। 17 में क्या प्लस किया है? 8, यहाँ पे 8 प्लस किया है तो आया 25। 25 में 8 प्लस किया तो आया 33। अब 33 के बाद सीधा 44, 43 है, तो मतलब 10 प्लस किया है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं? इवन नंबर प्लस कर रहे हैं और दो दो बार, मतलब यहाँ पे भी 6 है, यहाँ पे भी 6 है, यहाँ पे भी 8 था, यहाँ पे भी 8 था, यहाँ पे 10 लिया तो इसके अगला नंबर जो होगा वो भी 10 होगा। तो 43 में अगर 10 प्लस करेंगे तो कितना होगा? 53। तो ऑप्शन डी जो है हमारा वो करेक्ट हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 3। सीरीज़ है यहाँ पे 11, 13, 17, 19, 23 एंड 25। क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है देखो, 11 के बाद 6 प्लस करो तो आएगा 17, ठीक है, इस नंबर को अभी छोड़ दो। 17 में दोबारा 6 प्लस करो तो आएगा 23, और 23 के बाद 6 प्लस होगा तो वो यहाँ पे नंबर आएगा। 23 पे 6 प्लस करो, प्लस 6 कितना आया? 9 और ये 2, 29। Option A is the correct. नीचे जो हमने अभी नंबर छोड़े ना उसमें भी यही पैटर्न फॉलो हो रहा है, ठीक है। 13 प्लस 6 करो 19, 19 प्लस 6 25। अभी यहाँ पे हमारा 29 नंबर आ गया ना, तो 25 प्लस 6 करेंगे तो यहाँ पे जो नंबर आएगा हम वो भी निकाल सकते हैं। अगर आपको दो डैश दिए होंगे तो आप ये पैटर्न फॉलो कर सकते हो। समझ आया? आपको एग्जाम में एक रफ शीट भी दी जाती है, तो जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं रीजनिंग के तो आपको वो रफ शीट को यूज़ करना है, अच्छे से उसको नोट डाउन करो, क्योंकि टेस्ट तो कंप्यूटर पे होगा, वहाँ पे आप कुछ लिख नहीं पाओगे, तो नोट डाउन करके उसको अच्छे से सॉल्व करना। ओके, अगला क्वेश्चन है question number 4। Pattern is 2, 5, 10, 17, 26, 37 dash. यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है? यहाँ पे हम ऑड नंबर प्लस कर रहे हैं, ठीक है। 2 में 3 प्लस किया, ठीक है, यहाँ पे हमने 3 प्लस किया, फिर 10 में 5 प्लस किया Then 5 के बाद क्या आता है ऑड नंबर 7, तो 10 में 7 प्लस किया तो 17 आ गया। फिर 9, तो 17 में 9 प्लस किया तो आ गया 26। उसके बाद आया 9 के बाद कौन सा ऑड नंबर है 11, तो 26 में हमने 11 प्लस किया तो आया 37। अब 37 में क्या प्लस करेंगे 13 करके देखो, 37 प्लस 13 तो क्या हो गया, 7 के बाद 8 9 10 0, एक ऊपर चला गया 4 5 50। Option D is the correct answer. क्या करें, कुछ नहीं, हम ऑड नंबर्स प्लस कर रहे हैं। सबसे पहले हमने 3 प्लस किया, उसके बाद 5 प्लस किया, फिर 7, फिर 9, फिर 11, और यहाँ पे जो हमें डैश था वहाँ पे हमने 13 प्लस करके लाया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 में है pattern 4 7 11 18 29 45 dash 123 and 199। सो ये बड़े नंबर है, ध्यान से देखना इसमें क्या किया है, और ये थोड़ा डिफिकल्ट भी है। सबसे पहले यहाँ पे क्या है, 4 के बाद 7 दिया है, तो 4 में हमने क्या प्लस किया 3, ठीक है। उसके बाद 7 के बाद क्या है 11, तो यहाँ पे हम 4 प्लस कर रहे हैं, ओके। उसके बाद 11 में क्या प्लस किया है 7, तो जो इसके आगे का नंबर था वो प्लस कर दिया, ठीक है। 11 प्लस 7 किया तो हमें मिला 18। अब 18 में हमने प्लस किया है 11, उसके बैक वाला, ओके। 18 प्लस 11 तो आया हमें 29। 29 में क्या प्लस किया है 18, 29 प्लस 18 आया 45। अब हमें यहाँ का निकालना है, तो 45 में क्या प्लस करेंगे 29, करके देखते हैं, 45 प्लस 29, सो 9 प्लस 5 हो गया 14, 1 ऊपर गया, ये हो गया 5 6 7। Answer will be 74। Okay, यहाँ पे मिस प्रिंट हो गया है, 74 option C. Next is question number 6, 3 9 6 36 30 and dash. So यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है वो देखो, 3 में 3 मल्टीप्लाई किया हमने तो 9 आ गया, ठीक है। 3 into, let me erase all this, okay okay. तो यहाँ पे हमने क्या किया, 3 को 3 से मल्टीप्लाई कर दिया, 3 इंटू 3, तब आ गया हमारा 9। नेक्स्ट है 9 के बाद आया है 6, तो क्या किया है 9 को माइनस कर दिया है 3 से, तब आ गया हमारा 6। अब दोबारा 36 आया, तो यहाँ पे क्या पैटर्न है 6 इंटू 6, तब जाके हमें मिला 36। अब 36 से दोबारा 6 माइनस किया है, ठीक है, तो 36 माइनस 6 हमें मिल गया 30।
तो यहाँ पे हो क्या रहा है, हम 3 के मल्टीपल से एक बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं और एक बार माइनस कर रहे हैं। सबसे पहले दो नंबर्स में हमने 3 से मल्टीप्लाई किया और 3 से माइनस किया, फिर हमने 6 से मल्टीप्लाई किया और 6 से माइनस किया। अब 9 आएगा तो हम 30 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे। Okay, 30 multiply by 9, so 9 0 ज़ा 0 and 9 3 ज़ा 27। Answer will be 270। तो option A is the correct answer. Next question is question number 7। First number क्या दिया है 0.5, then दिया है 1.5, then 5, 18 and 76। इसके बाद क्या आएगा हमसे पूछा है। यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, 0.5 में हमने 1 से मल्टीप्लाई किया और 1 प्लस किया, तो 0.5 मल्टीप्लाई बाय 1 तो क्या आ जाएगा, सेम नंबर आएगा। 1 से किसी को भी मल्टीप्लाई करते तो सेम आता है, और प्लस 1 करेंगे तभी आ जाएगा 1.5। अब 1.5 में हमने 2 से मल्टीप्लाई किया है एंड 2 प्लस किया है, तो 1.5 इंटू 2 प्लस 2 हो जाएगा 5, क्योंकि आधा है ना, 1.5 मतलब क्या आधा, आधा आधा को प्लस करो या उसको 2 से मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा 3, और 3 प्लस 2 5। अब 5 में हमने क्या किया है, 3 से मल्टीप्लाई किया है और 3 प्लस किया है। 5 3 ज़ा 15 प्लस 3 is 18। Next number है हमारा 18। यहाँ पे हमने देखो 1 से किया था, यहाँ पे 2 से कर रहे हैं, यहाँ पे 3 से किया, यहाँ पे 4 से करेंगे, तो 18 इंटू 4 प्लस 4, 18 4 ज़ा क्या होता है 72, और 72 में जब हम 4 प्लस करेंगे तो आएगा 76। अब नेक्स्ट नंबर क्या है, यहाँ पे हमने यहाँ तक 4 ले लिया तो इसमें हम 5 से करेंगे, 5 से मल्टीप्लाई और 5 प्लस, तो 76 मल्टीप्लाई बाय 5, 6 5 ज़ा 30, तो 3 ऊपर गया, then 5 7 ज़ा 35, 3 प्लस करेंगे तो 38, 38 हम 380 हमारा आंसर आया। और अभी हमें इसमें 5 प्लस करना है तो क्या आ जाएगा ऑप्शन बी 385। ओके, समझ आया। सबसे पहले वाले में हमने 1 से मल्टीप्लाई किया और 1 प्लस किया, then हमने 2 से मल्टीप्लाई किया, 2 प्लस किया, 3 से मल्टीप्लाई किया, 3 प्लस किया, इसके बाद 4 से मल्टीप्लाई किया, 4 प्लस किया, then यहाँ पे जो नंबर आया उसके लिए हमने 5 से मल्टीप्लाई किया और 5 प्लस किया। Okay, and next question is question number 8। Question क्या है, 198, 202, 211, 227 एंड डैश। जब हमारे पास ऐसे नंबर हो जहाँ पे थोड़ा गैप होता है तब हम क्या किसका लॉजिक लगाते हैं, या तो प्लस हो रहा होगा या तो कुछ माइनस हो रहा होगा। जब क्वेश्चंस में ज़्यादा गैप होता है तब हम मल्टीप्लाई या डिवाइड के उधर जाते हैं, या कभी कभी स्क्वायर्स भी होते हैं। सो यहाँ पे फर्स्ट में देखो 198 के बाद क्या आया है 202, तो यहाँ पे कितना प्लस किया गया है 4।
सबसे पहले 4 प्लस किया है, उसके बाद 202 में क्या प्लस किया है, 211 लाने के लिए 9। ओके, उसके बाद क्या प्लस किया है, 9। यहाँ पे देखिए 211 में क्या प्लस किया है, 227 लाने के लिए 16। अब यहाँ पे क्या प्लस होना चाहिए, तो आप इसमें तो कुछ लॉजिक नहीं दिख रहा। इसमें क्या लॉजिक है, 4 किसका स्क्वायर है, 2 का, 9 किसका स्क्वायर है, 3 का, 16 किसका स्क्वायर है, 4 का। तो जो अगला नंबर है उसमें हम क्या प्लस करेंगे, 5 का स्क्वायर which is 25। ठीक है, अगले नंबर में हम 5 का स्क्वायर 25 प्लस करेंगे। तो इस नंबर में 25 प्लस करके देखो, ये नंबर क्या है, 227 प्लस 25, तो हमें आराम से मिल रहा है, क्या आ गया, 252। ओके, जब इस टाइप के नंबर होना जहाँ पे कुछ लॉजिक समझ नहीं आ रहा है कि क्या मतलब इतना इतना डिस्टेंस पे प्लस किया है, इसमें तो ऑड पैटर्न या इवन पैटर्न भी नहीं दिख रहा, तो वो पक्का किसी का स्क्वायर या तो क्यूब होगा। ओके, अगला है, और ये आपने 7th class में पढ़ा होगा, 6th 7th में, ठीक है। इसको मिक्स फ्रैक्शन बोला जाता है और इसमें आपको सॉल्व करके आंसर्स निकालने होते हैं। मैथ्स में ऐसा एक पूरा एक एक्सरसाइज ही है एनसीईआरटी में। तो ये सारे नंबर जो दिए हैं 7, 1/7, 8, 2/6, 9, 5/5, 12, 3/4, 16, 2/3, ये नंबर है। ये सारे मिक्स फ्रैक्शन में है। इसको पहले हम नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। वो कैसे करते हैं, यहाँ का जो नंबर है उसको नीचे वाले से मल्टीप्लाई करते हैं और ऊपर वाले से प्लस करते हैं। सो 7 × 7 क्या होता है, 49, ठीक है, 49 प्लस 1/7, तो ये नंबर जो है ये बन जाएगा 50/7। ठीक है, इसी तरीके से सारे नंबर को आपको सॉल्व करना होगा। अगला नंबर है 8 और नीचे है 6। 8 × 6 क्या होता है, 8 6 48, 48 में 2 प्लस करेंगे तो क्या आएगा, 50। अगेन ऊपर 50 आया और नीचे आ रहा है 6, ठीक है, 50/6। नेक्स्ट नंबर 5 और यहाँ पे है 9, तो 9 5 ज़ा 45, 45 प्लस 5 कितना होता है, 45 प्लस 5 होता है 50 दोबारा, और नीचे आ रहा है 5, 50 और 5। सो अभी तीन नंबर को ही सॉल्व करके आपको पैटर्न समझ आ रहा होगा कि पहला पैटर्न है एक एक नंबर नीचे वाला डिक्रीज हो रहा है, नीचे वाले को क्या बोलते हैं, डिनोमिनेटर, और ऊपर वाले को न्यूमरेटर।
सो ऊपर का जो है वो 50 50 रह रहा है, नीचे का चेंज हो रहा है 7 6 5 4 3। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, जो भी आएगा नंबर वहाँ 2 होना चाहिए। तो इसमें से कौन से ऑप्शन में आपको 2 दिख रहा है, ऑप्शन नंबर डी में। तो ऊपर का 50 रहेगा और नीचे का 2 आ जाएगा। ओके, इन दोनों को भी सॉल्व करके देख सकते हो आप। 12 4 ज़ा 48, यहाँ पे 2 होगा, ठीक है, प्लस 2 50 और नीचे 4। और यहाँ पे देखो 16 3 ज़ा 48, 48 प्लस 2 50 और नीचे तो 3 रहेगा, ठीक है, इसलिए हमारा डी करेक्ट आंसर है। अगला question, question number 10, 24 6 18 9 36 9 24 dash. अब नंबर यहाँ इंक्रीज़ नहीं हो रहे हैं, डिक्रीज़ हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है, डिक्रीज़ हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है, ऐसे हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, या तो माइनस कर रहे हैं या तो डिवाइड कर रहे हैं। तो माइनस जब अब अगर हम देखेंगे तो कोई पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे डिवीजन का रूल लग रहा है, ठीक है। 24 को जब 4 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 6। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डिवाइड किया जा रहा है। पहले हमने 4 से डिवाइड किया, उसके बाद दिया है 18, 18 को जब 2 से डिवाइड कर रहे हैं तो 9 आ रहा है, ठीक है। उसके बाद दिया है 36, 36 को जब हम फिर से 4 से डिवाइड कर रहे हैं तो 9 आ रहा है। तो यहाँ पे जो नंबर है हमारा 24, उसको हम किससे डिवाइड करेंगे, 2 से, ठीक है। उसको जब हम 2 से डिवाइड करेंगे तब हमारा आंसर आएगा। तो 24 को 2 से डिवाइड करने पे क्या आएगा, 12। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है 24, 35, 20, 31, 16, 27। अब यहाँ आपने एक चीज़ तो नोटिस की होगी, नंबर कभी इंक्रीज़ हो रहे हैं कभी डिक्रीज़ हो रहे हैं। वो क्यों हो रहा है, क्योंकि ये जो पैटर्न फॉलो कर रहा है उसमें कभी प्लस हो रहा है और कभी माइनस हो रहा है। सबसे पहले नंबर है 24, 24 में क्या प्लस कर रहे हैं तो 35 आ रहा है, वो देखो। सो 24 में जब हम 11 प्लस कर रहे हैं, ठीक है, 24 प्लस 11 करने पे हमारा आ रहा है 35। अब नेक्स्ट नंबर क्या है, 35 से सीधा 20 हो गया, तो 35 में क्या माइनस हो रहा है, 15। 35 में हम 15 माइनस कर रहे हैं तो हमारा 20 आ रहा है। सो सबसे पहले हमने क्या किया, 11 प्लस किया, फिर 15 माइनस किया। अब दोबारा देखो यहाँ पे 20 में क्या प्लस कर रहे हैं कि 31 आ रहा है। 20 में हम 11 प्लस कर रहे हैं तो 31 आ रहा है। तो यहाँ पे पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है, सबसे पहले 11 प्लस हो रहा है, फिर 15 माइनस हो रहा है, फिर 11 प्लस हो रहा है, फिर 15 माइनस हो रहा है, ठीक है। तो हमने यहाँ प्लस किया, फिर यहाँ माइनस किया, अब यहाँ प्लस किया, अब हम माइनस करेंगे दोबारा। 31 माइनस क्या, 15, तो यहाँ पे 16 आ गया। 16 प्लस 11 27, 27 में क्या करेंगे अब, सो यहाँ पे हमने प्लस किया 11, अब क्या करेंगे, माइनस 15, ठीक है। तो 27 में क्या करने वाले हैं हम, माइनस 15।
27 माइनस 15 क्या आएगा? 12। ओके, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो गया। अब अगला क्वेश्चन करते हैं, question number 12। 1 4 24 256 and dash. Number कैसे इंक्रीज हो रहे हैं? तो यहाँ पे पक्का किसी का कुछ स्क्वायर हो रहा होगा या तो क्यूब हो रहा होगा। सो यहाँ पे एक अलग सा ही पैटर्न फॉलो हो रहा है। 1 इंटू 1 1 आया, 2 इंटू 2 4 आया, then यहाँ पे 3 का क्यूब लिया, मतलब 3 इंटू 3 इंटू 3 तो आ गया 27। उसके बाद 4 का 4 टाइम्स लिया, 4 को 4 टाइम्स, मतलब 4 इंटू 4 इंटू 4 इंटू 4, ठीक है। 4 4 ज़ा 16, 16 4 ज़ा 64 और 64 मल्टीप्लाई बाय 4 256। अब जो अगला नंबर है क्या है, यहाँ पे 1 था, 2 3 4, अब यहाँ पे 5 आएगा। तो 5 को 5 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे इसी तरीके से, तो जो नंबर आएगा वो यहाँ पे आना चाहिए। तो जब हम 5 को 5 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तब आएगा नंबर 3125। ओके, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन है 8 3 11 14 25 डैश। तो यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है? 8 प्लस 3 किया तो क्या आया? 11, 11 प्लस 3 किया तो आया 14, 14 प्लस 11 किया तो आया 25, 25 प्लस 14 जब करेंगे तो यहाँ पे नंबर आएगा, ठीक है, 25 प्लस 14, सो यहाँ पे क्या आएगा 9 और यहाँ 3, सो 39 ऑप्शन बी करेक्ट हो गया। इजी था ना ये। Next question number 14, 4 dash 144 400 900 1764। Number कैसे इंक्रीज करें, फिर से देखो तो यहाँ पे क्या हो रहा होगा, क्यूब या स्क्वायर कुछ ना कुछ यहाँ पे हो रहा होगा। सो यहाँ पे नंबर्स का स्क्वायर लिया है, 2 का स्क्वायर 4, यहाँ पे डैश दिया है, 144 किसका स्क्वायर होता है 12 का, then 400 किसका स्क्वायर होता है 20 का, 900 होता है 30 का। तो यहाँ पे किसी नंबर का स्क्वायर आना चाहिए। अब 25 भी स्क्वायर है, 36 भी स्क्वायर है, 49 भी स्क्वायर है, तो आप कौन सा लोगे, इसमें से कौन सा सही होगा? तो अब हम एक और चीज़ देखेंगे कि जो भी नंबर है वो 2 के सम का ही स्क्वायर है, तो उसके हिसाब से हम ऑप्शन बी को चूज़ करेंगे, ठीक है। ये 5 का स्क्वायर है, ये 6 का स्क्वायर है और ये 7 का स्क्वायर है। तो ना ही 5 2 का सम है, ना ही 7 2 का सम है, 6 2 का सम है, इसलिए हम ऑप्शन बी को चूज़ करेंगे। ओके, नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे।
3, 6, 9, 15, 24, 39, 63 and dash. Easy है ये बहुत। यहाँ पे क्या हो रहा है, सबसे पहले 6 है 3 के बाद, तो हमने यहाँ पे 3 प्लस करा, 3 प्लस 3 6, फिर दोबारा यहाँ 3 प्लस किया तो आ गया 9, 9 में हमने 6 प्लस किया तो हमारे पास आ गया 15, 15 में हमने जब 9 प्लस किया तो हमारे पास आ गया 24, 24 पे जब 15 प्लस किया तो आया 39, और 39 में जब 24 प्लस किया तो हमारे पास आया 63। नेक्स्ट नंबर में क्या होगा, 63 प्लस 39। ओके, सो यहाँ पे क्या आएगा, 7 8 9 10, सो 3 प्लस 6 9 प्लस ऊपर 1 तो ये हो गया 10, तो 102 करेक्ट आंसर है हमारा। ठीक है, अभी हमने किए मिसिंग वाले क्वेश्चंस जहाँ पे टर्म मिसिंग होते हैं। आगे हम देखते हैं कुछ question based on wrong term, हमें बताना है कि इसमें से रॉन्ग टर्म कौन सा है। 10 और क्वेश्चन करेंगे। नंबर वाले में आपको क्वेश्चन ही ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, तो इसलिए मैंने आपको क्वेश्चन बताया था कि आपको पता चले कैसे कैसे लॉजिक्स लग सकते हैं इसमें। ठीक है, क्योंकि अगर बाकी होता तो उसमें कुछ थ्योरी के हिसाब से पढ़ाते, बट इसमें कुछ थ्योरी नहीं है। अब यहाँ पे सीरीज़ देखो, 146, 74, 40, 23, 19.5, 18.75। यहाँ पे रॉन्ग टर्म कौन सा है इस पैटर्न में? यहाँ पे पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है, जो नंबर है उसको 2 से डिवाइड कर रहे हैं सबसे पहले और उसमें 1 प्लस कर रहे हैं। सबसे पहला नंबर है 146, उसको 2 से डिवाइड करो तो क्या आ जाएगा 73। 73 में जब हम 1 प्लस करेंगे तो हमारे पास आएगा 74। ठीक है, दोबारा 2 से डिवाइड करो और अब 3 प्लस करना है क्योंकि हम ऑड डिजिट प्लस कर रहे हैं इन इंक्रीजिंग ऑर्डर। तो 74 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 37, और 37 में जब 3 प्लस करेंगे तो क्या आएगा 40। उसके बाद 40 को 2 से डिवाइड करो आएगा 20, और 20 में हम 5 प्लस करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने 1 प्लस किया था, यहाँ पे हमने 3 प्लस किया, तो यहाँ पे हमें 5 प्लस करना होगा, तो आना चाहिए था यहाँ पे 25, लेकिन यहाँ पे क्या दिया है 23। तो इसीलिए यहाँ पे रॉन्ग टर्म कौन सा है, ऑप्शन बी। अगला है 2, 4, 16, 256 एंड लास्ट नंबर है 65,535। इसमें से रॉन्ग टर्म कौन सा है आपको ये बताना है।
यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, सबसे पहले 2 है तो 2 into 2 4, 4 into 4 16, 4 4 ज़ा 16 होता है, 16 इंटू 16 आएगा 256। पर जब आप 256 इंटू 256 करोगे तो ये टर्म नहीं आता, ठीक है। तो यहाँ पे जो गलत आंसर है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है 888, 454, 237, 128.5, 76.25, 47.125। यहाँ पे आपको रॉन्ग टर्म कौन सा है वो बताना है। सो यहाँ पे भी नंबर डिक्रीज हो रहे हैं तो मतलब मल्टीप्लाई या डिवाइड हो रहे हैं। तो 888 को जब हम 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा 444, 444 में जब 10 प्लस करेंगे तो आ जाएगा 454। 454 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो आएगा 227 और जब उसमें हम 10 प्लस करेंगे तो आ जाएगा 237। सिमिलरली यही पैटर्न फॉलो हो रहा है, पर यहाँ पे मिस्टेक कर दी है। जब आप 128.5 को 2 से डिवाइड करोगे तब आपके पास क्या आएगा 74। ओके, और 0.5 को 2 से डिवाइड करने पे क्या आ जाता है 0.25। तो ये तो सही है, लेकिन यहाँ पे आना चाहिए था 74 ना कि 76। 2 2 ज़ा 6 एंड 2 4 ज़ा, तो 64, 64 प्लस 10 करोगे तो क्या आ जाएगा 74। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए था 74.25 ना कि 76। तो हमारा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये हमारा रॉन्ग टर्म है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, 9, 16, 25, 36, 49 एंड 61। ये बहुत इजी क्वेश्चन है। ये सबका स्क्वायर है तो 3 का स्क्वायर हो गया 9, 4 का स्क्वायर हो गया 16, 5 का स्क्वायर हो गया 25, 6 का स्क्वायर हो गया 36, 7 का स्क्वायर हो गया 49, पर 8 का स्क्वायर क्या होता है 64 ना कि 61। तो ऑप्शन डी हमारा जो है वो रॉन्ग हो जाएगा। अगला है 2 8 3 27 4 64 5 225। तो यहाँ पे क्यूब ले रहे हैं हम, ठीक है। 2 का क्यूब क्या होता है 8, 3 का क्यूब होता है 27, 4 का क्यूब होता है 64, 5 का क्यूब क्या होता है 125, ना कि 225। तो हमारा रॉन्ग टर्म है ये वाला, मतलब ऑप्शन सी, ठीक है।
क्यूब और स्क्वायर अगर आप नंबर सीरीज़ वाले क्वेश्चन करोगे तो आपको आने चाहिए, बहुत बेसिक है। उस दिन भी बताया था मैंने, स्क्वायर में हम उसी नंबर को 2 बार मल्टीप्लाई करते हैं और क्यूब में 3 बार मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब 2 into 2 into 2, तो 2 2 ज़ा 4 होता है देखो। और हमने अभी यहाँ पे क्यूब लिया तो 2 इंटू 2 4 और 4 इंटू 2 8। उसी तरीके से 5 का हमें यहाँ पे क्यूब लेना था, मतलब 5 इंटू 5 तो क्या होता है 25, और 25 इंटू 5 करेंगे तो 125 आएगा। अगला क्वेश्चन 1 4 8 16 31 64 127 एंड 256। यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है, 1 को हमने 2 से मल्टीप्लाई किया और 2 प्लस किया तो आ गया 4। उसके बाद क्या किया हमने, 2 को दोबारा 4 को 2 से मल्टीप्लाई करना है और 1 माइनस करना है। अगर हम पैटर्न को देखेंगे तो एक बार 2 प्लस हो रहा है और एक बार 1 माइनस हो रहा है, ठीक है, तब जाके ये नंबर यहाँ पे आएगा। अगर यहाँ पे 7 होगा तभी ये करेक्ट हो पाएगा। 7 को जब हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 14, और 14 में जब 2 प्लस करेंगे तब यहाँ पे 16 आएगा, ठीक है। बाकी आगे का पूरा पैटर्न वैसे ही है, आप एक बार करके देखो इसको, क्या होगा, 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और प्लस 2 कर रहे हैं first time, second time 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और माइनस 1 कर रहे हैं, ठीक है। ये पैटर्न यहाँ पे फॉलो हो रहा है और उसके हिसाब से ये गलत है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। 8 की जगह क्या आना चाहिए, 7। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। नंबर देखो 33,792, 8,448, 2,148, 526, 132, 33 एंड 8.25। नंबर बहुत ही तेज़ी से डिक्रीज़ हो रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। सो माइनस तो यहाँ पे होगा नहीं, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। अब डिवाइड किससे किया जा रहा है ये देखना है हमें। इस नंबर को 4 से डिवाइड किया गया है। जब हमने 4 से डिवाइड किया इसको तो ये आया। जब 8448 को जब 4 से डिवाइड करेंगे तो ये नहीं आएगा, ठीक है। क्या आएगा करके देखते हैं, स्क्रीन को रब करने दो पहले। सो नंबर है 8 4 4 8 और इसको हमें डिवाइड करना है 4 से। 4 1 ज़ा 4 2 ज़ा, तो यहाँ पे आएगा 2 1 1 2, पर यहाँ क्या दिया है 2 1 4 8, तो हमारा रॉन्ग टर्म क्या है यहाँ पे, ये वाला नंबर रॉन्ग है, ठीक है, क्योंकि आप इसको डिवाइड करके देखो 4 से ये नंबर आएगा। जब इसको 4 से डिवाइड करोगे तो ये रॉन्ग नंबर आ रहा है, जब इस नंबर को आप 4 से डिवाइड करोगे तो ये आएगा। तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि सीरीज़ यही फॉलो हो रही है कि 4 से डिवीजन हो रहा है, ठीक है। सो रॉन्ग टर्म है ऑप्शन ए।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, 2 7 24 77 236 723 2180। यहाँ पे रॉन्ग टर्म क्या है? यहाँ पे पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है? 3 से मल्टीप्लाई किया है और 1 प्लस किया है, तो 2 इंटू 3 क्या होता है 6, और 6 में 1 प्लस किया हमने तो आया 7। फिर 7 इंटू 3, 7 3 ज़ा 21, और 21 में क्या प्लस किया है 3, तो ऑड नंबर प्लस कर रहे हैं विद इंक्रीजमेंट। 1 प्लस किया, 3 प्लस किया, अब 5 प्लस करेंगे। सो 24 को 3 से मल्टीप्लाई करो और उसमें 5 प्लस करना है तो आएगा 77, करेक्ट है। अगला 77 को 3 से मल्टीप्लाई करके हम उसमें 7 प्लस करेंगे तो आएगा 238, ना कि 236। तो हमारा रॉन्ग टर्म है ऑप्शन डी। ठीक है, then 238 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे और उसमें 9 प्लस करेंगे तो आएगा 723। सो इससे हमें ये पता चलता है पैटर्न यही फॉलो हो रहा है कि 3 से मल्टीप्लाई किया जा रहा है और odd number with increasement plus की जा रही है। पहले हमने 1 प्लस किया, फिर 3 प्लस किया, फिर 5 प्लस किया, 7 प्लस किया, 9 प्लस किया और लास्ट वाले आते आते तक यहाँ पे हमने 11 प्लस किया है। ओके, अगला क्वेश्चन है 24, 160, 118, 83, 65, 34 एंड 20। डिक्रीज हो रहा है, क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है वो देखो। यहाँ पे एक अलग सा ही पैटर्न फॉलो हो रहा है। यहाँ पे एक इक्वेशन की फॉर्म में माइनस कर रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले हमने क्या माइनस किया, -7 इंटू 6। सो 7 इंटू 6 क्या हो गया, 7 6 ज़ा 42, तो हमने इधर 42 माइनस किया। अगले में हम कर रहे हैं -7 इंटू 5, तो 7 5 ज़ा 35, सो 118 में 35 माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा। नेक्स्ट is 7 into 4, ठीक है, -7 इंटू 4, तो 7 4 ज़ा 28, तो यहाँ पे हमने 28 माइनस किया। ठीक है, इसी तरीके से एक पैटर्न फॉलो हो रहा है, पर यहाँ पे जब हम 7 इंटू 4 करेंगे तो आएगा 28, और जब इससे हम 28 माइनस करेंगे 83 से तो हमारा आंसर आना चाहिए 55, ना कि 65। तो यहाँ पे रॉन्ग टर्म क्या है, ऑप्शन डी। लास्ट क्वेश्चन है 10, 11, 15, 24, 40 एंड 67।
सो यहाँ पे क्या किया, 1 का स्क्वायर प्लस मतलब 1, तो यहाँ पे हमने 1 प्लस किया। उसके बाद 2 का स्क्वायर मतलब 4, तो हमने यहाँ 4 प्लस किया। 3 का स्क्वायर 9, यहाँ पे हमने 9 प्लस किया। 4 का स्क्वायर 16, तो 24 में 16 प्लस किया, 40 आया। फिर क्या आना चाहिए था, 5 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर क्या होता है 25, तो 40 में जब 25 प्लस करेंगे तो क्या आएगा 65, ना कि 67। सो यहाँ पे क्या आना चाहिए था 65, इसलिए ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये रॉन्ग टर्म है। सो आज हमने काफ़ी ब्रेन स्ट्रॉमिंग की है, ठीक है। ये क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करे बिना नहीं होने वाले हैं, तो इसका प्रैक्टिस ज़रूर करना। सो इसलिए आज का कोट कह रहा है, a person who never made a mistake never try anything new. अगर आप बोलते हो कि आपने कोई मिस्टेक नहीं की तो मतलब आप ऐसे पर्सन हो जिसने कभी कुछ नया ट्राई नहीं किया है। हो सकता है आज आप बहुत ही सालों बाद मैथ्स प्रैक्टिस करने जाओगे। 10th के बाद हम में से कोई भी मैथ्स ज़्यादा पढ़ता नहीं है, फिजिक्स में थोड़े बहुत न्यूमेरिकल्स आते हैं, हम उसको भी स्किप कर देते हैं, थ्योरी पोर्शन पढ़ के हम अपना स्कूल भर में काम चला लेते हैं। सो आज जब आप ये क्वेश्चंस अगर प्रैक्टिस करोगे दोबारा, जो अपने आपके क्वेश्चन बैंक प्रोवाइडेड है उससे, तो आपकी गलतियाँ तो ज़रूर होंगी। अगर गलतियाँ नहीं हो रही है तो मतलब आप कुछ ट्राई नहीं कर रहे हो। Okay, this quote was said by Albert Einstein. So that's it in this video. Next video में हम इसका चैप्टर 4 करने वाले हैं। Till then keep learning and thank you so much for watching.